हाय दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि Rain Lilly के जो ब्यूटीफुल फ्लावर्स हैं इनको आप घर में किस तरीके से उगा सकते हैं। तो इसके लिए आपके पास या तो ऑलरेडी बल्ब होने चाहिए या फिर Rain Lilly के जो सीड्स हैं वो आपके पास मौजूद होने चाहिए। सबसे पहले प्लांटेशन करने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो मैं वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो हमें चाहिए होगी एक भाग मिट्टी, एक भाग वर्मी कंपोस्ट और एक भाग रेती। इसको बड़े अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें से एक्स्ट्रा कंकड़ पत्थर जो है उनको अलग निकाल करके रख देना है। फिर हमें मिक्स करना है एक चम्मच बोन मील, एक चम्मच नीम खली और एक चम्मच fungicide to avoid the fungus, right. इनको भी बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें चाहिए होंगे हमारे पुराने बल्ब। ये जो आप गमला देख रहे हैं इसके अंदर सारे बल्ब जो है रूट बाउंड हो गए थे, तो इनको हमें अच्छे से तोड़ लेना है। इसकी जो एक्स्ट्रा रूट्स है उसे हम अलग निकाल देंगे और अभी आप देखेंगे कि कितने सारे बल्ब मेरे पास ऑलरेडी मौजूद थे। ये सारा काम जो है मैं मेरी मदर के साथ मिलकर के करता हूँ। यूजुअली मैं कैमरे के पीछे रहता हूँ और मेरी मदर ये सारा प्लांटेशन देख रही हैं। सो ये देखिए आप, बहुत सारे बल्ब आपको यहाँ दिखाई दे रहे होंगे। यूजुअली क्या होता है कि बरसात जब पहली पड़ती है तो इसमें रूट्स अच्छे से आने लग जाती हैं और इसका जो है आप ग्रीन लीव्स देख सकते हैं। ये पहली बरसात के बाद आपको देखने को मिलेगा। तो जब हम इनको प्लांट करेंगे तो इनके जो एक्स्ट्रा लीव्स हैं या ये जो हरी डंडियाँ हैं इनको हम हटा देंगे, राइट। <clears throat> अब हमें करना यह है कि मिक्सचर को जो है गमले में भर देना है। ये वही गमला है जिसमें से मैंने रूट बाउंड प्लांट अलग निकलवाया था, राइट। अब एक एक करके हम जो है यहाँ पर प्लांटेशन करेंगे और आप देखिएगा जो एक्स्ट्रा रूट्स हैं, जो एक्स्ट्रा लीव्स हैं, उनको हम एक एक करके हटाते जाएंगे। एंड इस तरीके से मैंने तीन अलग अलग गमले तैयार किए हैं जो कि वाइट, येलो एंड पिंक या रेडिश कलर के फ्लावर्स हमें देने वाले हैं। एक एक करके प्लांटेशन करते जाना है। एक्स्ट्रा रूट्स जो हैं उनको हटा देना है, ज़्यादा हैवी रूट्स यहाँ रखनी नहीं है और जो एक्स्ट्रा लीव्स हैं उनको ऑब्वियसली हटा देना है, क्योंकि जब हम इनको रीप्लांट करते हैं या वापस से प्लांट करते हैं तो ये जो लीव्स हैं ये ड्राई होकर के हट जाती हैं। आ, एक लेयर ऑफ सॉइल जो है आपको टॉप मोस्ट एरिया पर डालना है ताकि जो इसका बल्ब है वो आ, मिट्टी से ढक जाए, राइट। और इसी तरीके से मैंने जैसा कि पहले बताया कि मैंने तीन अलग-अलग तरीके के या तीन अलग-अलग कलर्स के जो Rain Lilly है आ, उनको मेरी मदर की हेल्प से प्लांट कर दिया है। वो ठीक आपके सामने है और इस तरीके के फ्लावर्स कुछ आपको देखने को यहाँ मिलते हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए and do not forget to like this particular video. Will see you in the next one.